Chapter 19 indefinite integrals exercise 19.24 का आज हम पढ़ेंगे स्पेशल इंटीग्रल्स। स्पेशल इंटीग्रल में क्या होगा, अगर हमारे पास इस फॉर्म में इंटीग्रल दिया हो 1 upon a sine x plus b cos x d x. अगर आपको याद हो, अगर आपने मेरी इससे पहले वाली वीडियो देखी हो 19.23, मैंने वहाँ पे भी आपको इसी टाइप का इंटीग्रल सिखाया था कि उसको कैसे सॉल्व करेंगे। अगर देखो एक और नया मेथड सिखा रहा हूँ कि इस टाइप का इंटीग्रल हो तो इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। देखो सबसे पहला स्टेप क्या करना है आपने, आपने ना इसका स्क्वायर करना है। देखो ए का स्क्वायर करो, ठीक है, फिर प्लस करना है इसका स्क्वायर, बी का स्क्वायर, और इस पे लगा देना है रूट। क्या लगा देना है? रूट। और ये टर्म हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई और डिवाइड करनी है। देखो कैसे, 1 अपॉन ए साइन एक्स, देखो ए के नीचे लगा रहा हूं मैं root a square plus b square sine x plus b के नीचे लगा रहा हूं root a square plus b square cos x, ठीक है। ये टर्म देखो मैंने क्या की, यहाँ पे डिवाइड कर दिया। अगर कोई टर्म डिवाइड करते हैं तो उसको मल्टीप्लाई भी करना होता है, तो मैंने ये देखो ये मल्टीप्लाई कर दिया root a square plus b square. अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, इस टर्म को आप बाहर निकाल लो, तो ये बनेगा 1 upon under root a square plus b square, ठीक है, 1 अपॉन साइन एक्स, पहले मैं साइन एक्स लिख रहा हूं, और इस वाली टर्म को ना हमने कॉस अल्फा ले लेना है। क्या ले लेना है? कॉस अल्फा, ठीक है। और इस टर्म को हमने लेना है कॉस, इस वाली को लेंगे साइन अल्फा और कॉस एक्स, ठीक है। दोबारा सुनो ये वाला स्टेप क्या किया, ये under root a square plus b square बाहर निकाल दिया, इस वाली टर्म को हम लेंगे, पहले मैंने साइन एक्स लिखा, इस वाली टर्म को लिखना है हमने कॉस अल्फा लेना है, फिर इस वाली टर्म को साइन अल्फा और कॉस एक्स डी एक्स। देखो आपने लिखना है वेयर, इसको हमने क्या लिया cos alpha, cos alpha equal to a upon under root, तो हमारा कॉस अल्फा होगा a upon under root a square plus b square. और देखो हमने साइन अल्फा लिया था इसको, तो साइन अल्फा हो जाएगा b upon under root a square plus b square, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप देखो क्या बनेगा, 1 upon under root a square plus b square अब देखो ये क्या बन रहा है, साइन ए, ये सॉरी एक्स है, एक्स, ये देखो क्या बन रहा है, sine A cos B plus sine B cos A. तो हमारे पास फॉर्मूला होता है sine A cos B plus sine B cos A, ये होता है साइन ए प्लस बी। तो ये क्या बनेगा, sine A cos B plus sine B cos A हो जाएगा साइन एक्स प्लस अल्फा, ठीक है, साइन ए प्लस बी हो गया। अब देखो इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे, one upon under root A square plus B square. अब वन अपॉन साइन एक्स क्या होता है, वन अपॉन साइन एक्स होता है कोसेक एक्स, क्या होता है, कोसेक एक्स। तो ये हो जाएगा कोसेक एक्स प्लस अल्फा, ठीक है। अब मेरे को एक चीज बताओ, कोसेक की इंटीग्रेशन क्या होती है? देखो कोसेक की इंटीग्रेशन होती है, कोसेक एक्स की इंटीग्रेशन होती है log tan, log tan x by two. क्या होती है इंटीग्रेशन कोसेक थीटा की? इसको थीटा कर लो। कोसेक थीटा की इंटीग्रेशन होती है log tan theta by two plus c. तो इसकी क्या हो जाएगी, one upon under root A square plus B square. Cosec की इंटीग्रेशन करो लॉग टैन, अब यहाँ पे थीटा की जगह देखो क्या है, एक्स प्लस अल्फा, तो ये आ जाएगा हमारा आंसर प्लस सी, ठीक है। अब मैं आपको इसकी एक्सरसाइज एग्जांपल्स करवाता हूँ कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करेंगे। एग्जाम्पल नंबर वन का मैं फर्स्ट पार्ट करवाने जा रहा हूँ। इंटीग्रल है हमारे पास one upon under root three sine x plus cos x d x. अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या करना है, आपने इसका स्क्वायर करना है। जो मैंने इसका मेथड बताया ना, ये इसी फॉर्म में है ना, one upon A sine x plus B cos x. तो आपने क्या करना है, रूट थ्री का स्क्वायर करना है प्लस कॉस एक्स का कोफिशिएंट कितना है, कॉस एक्स का कोफिशिएंट है वन, तो वन का स्क्वायर करना है और इसका रूट कर देना है। तो ये कितना आएगा, three plus one four, four का रूट होता है टू, ठीक है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है टू से और डिवाइड करना है टू से। देखो कैसे, सबसे पहले आप देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, ये मैंने टू से देखो डिवाइड कर रहा हूँ और यहाँ भी मैंने डिवाइड कर दिया।
ठीक है, ये देखो मैंने इन दोनों के नीचे टू से डिवाइड कर दिया और यहाँ पे मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अपनी मर्जी तरह कुछ भी डिवाइड कर लो, मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा ना इक्वालिटी मेंटेन करने के लिए। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, ये टू बाहर निकालो, ये बनेगा one by two one upon, सबसे पहले लिख रहा हूँ साइन एक्स, ठीक है। अब मेरे को ये बताओ root three by two cos कब होता है? कॉस थर्टी की वैल्यू, कॉस पाई बाय सिक्स की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू की जगह लिख रहा हूँ मैं cos pi by six plus, अब यहाँ पे है वन बाई टू, तो साइन वन बाई टू कब होता है? साइन पाई बाय सिक्स पे वन बाई टू होता है, तो ये हो जाएगा साइन पाई बाय सिक्स और इसके साथ है कॉस एक्स डी एक्स। अब देखो ये कौन सा फॉर्मूला बन रहा है, sine A cos B plus sine B cos A. तो मैं यहाँ फॉर्मूला लिख रहा हूँ sine A cos B plus sine B cos A, ये फॉर्मूला होता है साइन ए प्लस बी का, ठीक है। तो ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो यहाँ पे, तो ये ए देखो sine A cos B sine B cos A, तो फॉर्मूला क्या है साइन ए प्लस बी, तो ए है हमारा एक्स और बी है हमारा पाई बाय सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, वन बाय टू, ये वन बाय साइन एक्स है, वन बाय साइन एक्स होता है कोसेक एक्स, ठीक है, तो ये हो जाएगा cosec x plus pi by six d x, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, कोसेक एक्स की इंटीग्रेशन करेंगे। कोसेक एक्स की इंटीग्रेशन होती है log tan x by two plus c, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यहाँ अप्लाई कर दो, ये बनेगा लॉग tan, अब देखो यहाँ पे क्या है एक्स बाई टू, तो यहाँ पे एक्स है x plus pi by six upon two plus c. अब नेक्स्ट स्टेप क्या करो, टू को इसके नीचे, ये बनेगा एक्स बाई टू और टू को इससे मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस सी। ये आ गया इसका आंसर। ये भी तरीका होता है एक इन क्वेश्चनों को सॉल्व करने का।
Example number 1 का सेकेंड पार्ट है हमारे पास integral 1 upon sine x plus root three cos x d x. अब देखो इसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे, ये भी इसी फॉर्म में है ना, a sine x plus b cos x. तो मैंने क्या बताया, सबसे पहले ए देखो क्या है यहाँ पे, ए है 1, साइन एक्स का कोफिशिएंट 1, तो 1 का स्क्वायर करो प्लस इसका स्क्वायर करो रूट थ्री का स्क्वायर और इसका अंडर रूट कर दो, तो ये कितना हो जाएगा 1 और ये 3, 1 प्लस 3 4 और 4 का रूट 2। तो हमने क्या करना है यहाँ पे, मल्टीप्लाई करना है 2 से और डिवाइड करना है 2 से। देखो कैसे, साइन एक्स को देखो मैं 2 से डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, और रूट थ्री को भी 2 से डिवाइड कर रहा हूँ और यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, ये 2 बाहर निकाल लो, 1 अपॉन, यहाँ देखो मैं साइन एक्स लिख रहा हूँ, पहले साइन एक्स लिख रहा हूँ, अब ये है 1 बाई टू, तो 1 बाई टू कॉस कब होता है, कॉस होता है 60 डिग्री पे, कॉस 60 डिग्री होता है 1 बाई टू, मतलब कॉस पाई बाई थ्री, तो ये बन जाएगा cos pi by three plus, अब ये है रूट थ्री बाई टू, तो sine root three by two होता है 60 डिग्री पे, साइन पाई बाय थ्री पे, तो यहाँ लिख दो साइन पाई बाय थ्री पे, sine pi by three into cos x d x, ठीक है। ये फॉर्मूला बन गया sine A cos B plus sine B cos A, sine A cos B plus sine B cos A, इसका फॉर्मूला होता है साइन ए प्लस बी, क्या होता है साइन ए प्लस बी, तो ये आ जाएगा 1 by two sine A B A B A, तो ए है हमारा एक्स और बी है pi by three d x. अब ये बन रहा है 1 by sine x, 1 by sine x होता है कोसेक एक्स, तो ये बन जाएगा 1 बाय साइन एक्स होता है कोसेक एक्स, तो ये बनेगा cosec x plus pi by three d x, ठीक है। अब ये है कोसेक एक्स, कोसेक एक्स की इंटीग्रेशन होती है log tan x by two plus c, तो ये फॉर्मूला यहाँ लगा दो। ये देखो ये है हमारा एक्स, तो ये बन रहा है कोसेक एक्स, तो ये बनेगा log tan x by two, x है हमारा x plus pi by three upon two, plus c. अब लास्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, one by two log tan x के नीचे टू आएगा, x by two plus pi upon three two ज़ा सिक्स प्लस सी। ये आ गया हमारा आंसर।